आज का हमारा स्टोरी है मदर एंड डॉटर, यानी माँ और बेटी का एक short story है। इस स्टोरी के मदद से आप इंग्लिश बोलना, लिखना, समझना समझेंगे। तो चलिए स्टोरी को शुरू करते हैं। देखिए, पहला सेंटेंस है मेनी ईयर्स अगो, यानी कई साल पहले। मेनी ईयर्स अगो, कई साल पहले। There lived a mother with her daughter, एक माँ अपनी बेटी के साथ रहा करती थी। कहाँ पे रहा करती थी? इन नियर सिटी, एक नज़दीकी शहर में रहा करते थे। ठीक है। Both of them were lazy, दोनों में से क्या थे? दोनों आलसी थे। दोनों के दोनों क्या थे? वर लेज़ी, बहुत आलसी थे। लेज़ी का मतलब होता है आलसी। They did not want to work, वे लोग काम नहीं करना चाहते थे। यानी वे लोग इतना आलसी थे कि आलसी के चक्कर में वे दोनों माँ बेटियाँ काम नहीं करना चाहती थी। तो फिर देखिए आगे स्टोरी में क्या हुआ। वन डे डॉटर, एक दिन बेटी ने कहा, किससे कहा? सैड टू द मदर, अपनी माँ से कहा। अपनी माँ से क्या कहा? माँ से कहा लेट्स नॉट वर्क, चलो काम पर नहीं चलते हैं। लेट्स नॉट वर्क, चलो काम पर नहीं चलते हैं। नेक्स्ट ईयर यानी अगले साल, फिर क्या हुआ? अगले साल आई विल गेट मैरिड, अगले साल मैं शादी कर लूँगी। एंड यू विल डाई, और तुम मर जाओगी। यानी कि वे दोनों इतना आलसी थे कि काम करने के चक्कर में वो लड़की बोलती है कि मैं शादी कर लूँगी और तुम मर जाओगी तो मुझे कमाने की क्या ज़रूरत है, हम लोग को कमाने की क्या ज़रूरत है। ये बात अपनी बेटी ने अपनी माँ से कहा। तो फिर आगे क्या हुआ? द मदर एग्रीड, उनकी माँ सहमत हो गई। उनकी माँ इस बात से सहमत हो गई। विद द डॉक्टर प्रपोजल, अपनी बेटी के प्रपोजल, अपनी बेटी के प्रस्ताव से उनकी माँ सहमत हो गई। फिर आगे है दे फिनिश्ड ईटिंग एवरीथिंग, उन्होंने खाकर सब कुछ ख़त्म कर दिया। दे फिनिश्ड ईटिंग एवरीथिंग, खाकर सब कुछ ख़त्म कर दिया। दे सोल्ड, उन्होंने बेच दिया। व्हाट दे हैड स्पेंड, जो कुछ भी उनके पास था वो सारा चीज़ उन्होंने बेच दिया। All the money useless things, all the money useless things यानी जितने भी पैसे थे वो बेकार चीज़ें में ख़रीद कर ख़त्म कर दिए। They did not want to save anything, उन्होंने कोई भी बचत नहीं किया। ठीक है, जितने भी बेकार चीज़ें थे वो सारा सामान खरीद कर उन्होंने कोई भी बचत नहीं किया। Time wore on and a year pass, time गुजरते गया और एक साल पास हो गया, एक साल गुजर गया। But daughter could not get married, लेकिन उनकी बेटी की शादी नहीं हो पाई। But daughter could not get married, but उनकी बेटी की शादी नहीं हो पाई। बिकॉज, क्योंकि nobody wanted to marry her, क्योंकि उससे कोई भी शादी नहीं करना चाहता था। क्यों नहीं करना चाहता था? बिकॉज, क्योंकि इरेशनल बिहेवियर, क्योंकि उनके तर्कहीन बिहेवियर से उनसे कोई शादी नहीं करना चाहता था।
देखिए आगे है the mother did not die, उनकी मदर अभी तक नहीं मरी थी, उनकी माँ अभी तक नहीं मरी थी। At the last of the year, और अंतिम साल में क्या हुआ देखते हैं। They had no food and property, उनके पास ना तो कोई भोजन बचा और ना ही कोई प्रॉपर्टी बचा। एट ऑल, सारा चीज़ ख़त्म हो चुका था। They were about to die of hunger, उनकी स्थिति ऐसी हो गई थी कि वो भूख के कगार पर थे, भूख से मरने के कगार पर थी। मोरम, इसीलिए इससे क्या सीख मिलता है, फ्यूचर इज़ ऑलवेज अनसर्टन, भविष्य हमेशा अनिश्चित होता है। इसलिए प्रेजेंट के बारे में, प्रेजेंट में ख़त्म नहीं करना चाहिए सब कुछ, क्योंकि भविष्य में क्या होगा यह किसी ने नहीं देखा है।